बागेश्वर बाबा ने महिलाओं के लिए की अभद्र टिप्पणी। धीरेंद्र शास्त्री ने ब्यूटी पार्लर जाने वाली महिलाओं को कहा काली जामुन। खूब वायरल हो रहा वीडियो। नमस्कार, स्वागत है आपका N27 news में। आपके साथ मैं हूं संजीवनी चौधरी। बागेश्वर बाबा के नाम से मशहूर धीरेंद्र शास्त्री अपने अटपटे और विवादित बयानों को लेकर चर्चा में रहते हैं। बागेश्वर धाम के बाद अब धीरेंद्र शास्त्री देश के तमाम हिस्सों में अपना प्रवचन दे रहे हैं, जिसमें कभी वो हिंदू राष्ट्र की बात करते हैं तो कभी गीता के किसी श्लोक को लेकर विवाद हो जाता है। अब ऐसा ही एक वीडियो सामने आया है जिसमें बागेश्वर बाबा महिलाओं को लेकर टिप्पणी करते हुए दिख रहे हैं। सोशल मीडिया पर लोग इस वीडियो को खूब शेयर कर रहे हैं और बाबा को खरी खोटी सुना रहे हैं। दरअसल बागेश्वर बाबा अपने एक प्रवचन के दौरान महिलाओं का जिक्र करते हैं। इस दौरान वो उन महिलाओं की बात करते हैं जो ब्यूटी पार्लर जाती हैं। अपने इसी प्रवचन के दौरान धीरेंद्र शास्त्री ने महिलाओं के रंग पर भी टिप्पणी कर दी और उन्हें काला जामुन बता दिया। वायरल वीडियो में देखा जा सकता है कि बागेश्वर बाबा कहते हैं, सबसे ज्यादा श्राप अगर किसी को लगना है तो ब्यूटी पार्लर वालों को लगेगा। वो काली जामुन के ऊपर भी इतना तेज फाउंडेशन लगा देती हैं। वीडियो की इतनी सी ही क्लिप सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रही है। इस वीडियो को शेयर करते हुए लोग बागेश्वर बाबा पर जमकर निशाना साध रहे हैं। वहीं कमेंट्स में भी इस तरह की भाषा को लेकर बाबा की आलोचना हो रही है। हालांकि ऐसे वीडियो पहली बार सामने नहीं आए हैं जिसमें बाबा बागेश्वर ने महिलाओं के लिए अभद्र टिप्पणी की हो। इससे पहले भी बागेश्वर धाम के बाबा धीरेंद्र शास्त्री का एक वीडियो सामने आया था जिसमें बाबा प्रवचन के दौरान कहते हैं, किसी स्त्री की शादी हो गई हो तो उसकी दो पहचान होती हैं, मांग का सिंदूर, गले में मंगलसूत्र। अच्छा मान लो मांग का सिंदूर ना भरा हो, गले में मंगलसूत्र ना हो तो हम लोग क्या समझते हैं कि भाई ये प्लॉट अभी खाली है। मांग में सिंदूर और गले में मंगलसूत्र हो तो हम लोग दूर से ही समझ जाते हैं कि रजिस्ट्री हो चुकी है। आपको बताते चलें कि कई लोगों ने Twitter पर बाबा के इस वीडियो के साथ लिखा था कि ऐसी बातें करने वाले ना तो संत हो सकते हैं और ना ही कथावाचक। कई महिलाओं ने बाबा के इस बयान पर गुस्सा जाहिर किया था। एक न्यूज़ चैनल ने तो बागेश्वर बाबा की गंदी बात शीर्षक से प्रोग्राम तक बना दिया था। सोशल मीडिया पर बाबा बागेश्वर धीरेंद्र शास्त्री पर लोगों ने जमकर भड़ास भी निकाली थी।
इतना ही नहीं, सपा नेता स्वामी प्रसाद मौर्य ने कथावाचक धीरेन्द्र शास्त्री के बयान को घटिया बताते हुए उस पर विरोध जाहिर किया था। सपा नेता ने बागेश्वर को टपोरी और उनके बयान को घटिया करार दिया था। सपा नेता ने ट्वीट कर कहा था कि ये बागेश्वर वाले बाबा हैं या लखेरा टपोरी लपटाचार्य, जो महिलाओं के प्रति इतनी ओछी और गंदी भाषा का प्रयोग करते हुए कहता है कि जिस महिला की मांग में सिंदूर लगा हो और गले में मंगलसूत्र लटक रहा हो तो हम समझ जाते हैं कि इसकी रजिस्ट्री हो चुकी है। जिस महिला की मांग में सिंदूर ना लगा हो और गले में मंगलसूत्र ना बंधा हो तो हम सोचते हैं कि ये प्लॉट खाली है। बाबा का ये घटिया बयान देश की समस्त महिलाओं का घोर अपमान है। इसकी कड़ी निंदा करता हूं तथा इस बयान पर साधु संतों, मठाधीशों, धर्माचार्यों व पंडे पुजारियों की चुप्पी और भी निंदनीय है, जिनकी जुबान पर अभी तक ताला लगा हुआ है। महिलाओं के सम्मान में बोलने की हिम्मत नहीं जुटा पा रहे हैं। क्या साधु संतों का यही चरित्र है? वहीं अब फिर बागेश्वर बाबा अपने एक प्रवचन के दौरान महिलाओं का जिक्र करते हैं। इस दौरान वो उन महिलाओं की बात करते हैं जो ब्यूटी पार्लर जाती हैं। अपने इसी प्रवचन के दौरान धीरेन्द्र शास्त्री ने महिलाओं के रंग पर भी टिप्पणी कर दी और उन्हें काला जामुन बता दिया। बागेश्वर बाबा के इस बयान को लेकर फिर से घमासान मच गया है। लोग बाबा के इस बयान को लेकर उनको जमकर ट्रोल कर रहे हैं। अभी के लिए इतना ही। ऐसी बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए सिर्फ N27 news, पकड़ हर खबर पर।
आप देख रहे हैं N27 news, पकड़ हर खबर पर।